देश भर में तेन दिवसिय पल्स पोलियो अभ्यान का आयोजन किया गया जिस से सफल बनाने के लिए इसे सभी लोगों ने अपने बच्चों को पल्स पोलियो बूथ लाकर पोलियों की खुराख पिलाई इसी बीच चार फीट बर्प में भी हेल्थ वर्कर डालिमा कुमारी ने पल्स पोलियो अभ्यान को सफल बनाने के लिए अपना योगदान दिया जहां बात कर रहे हैं हिमाचल के मंडी के सराज के दुर्गम शेतर खुनाची की जहां पर चार फीट बर्पड़ी हुई थी लेकिन हेल्थ वर्कर डालिमा कुमारी के होसलों को कोई नहीं रोक पाया दस किलोमीटर पैदर चलकर खुनाची में 188 बच्चों की पोलियो की खुराक उन्होंने पिलाई डामिला का कहना है कि पोलियो अभ्यान को सफल बनाने में अपनी भागेदारी तो उन्होंने दी है साथ ही छोटे-छोटे बच्चों के माता-पिता ने भी बच्चों को पोलियो पिला कर अभियान को सफल बनाने में एहन योगदान दिया गाडबुशनी के खुनाची एरिया में इस साल चार फिट बरफ गीरी है जो की पिछले बारा सालों में से सबसे ज़्यादा आंकी गई है आज मेरी ड्यूटी पोलियो सुपरविजन के लिए लगी थी इतनी बरफ के बीच में दस किलोमेटर पैदल चलकर पोलियो ब्यूत का नरिक्षन किया आशा वरकर और आंगनवाडी वरकर की साहिता से 188 बच्चों को पोलियो की दवाई पिलाई गई